हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर हमारे YouTube channel eteacher में। दोस्तों लेकर आए हैं ज़रूरी जानकारी इस वीडियो में सभी बेरोजगार साथियों के लिए। तो युवा जो शिक्षक बनने का इंतजार कर रहे हैं उनके लिए अच्छी खबर है कि शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा ने संकेत दिए हैं कि इकतीस हज़ार शिक्षकों की भर्ती का जो है रास्ता साफ कर दिया गया है और फरवरी में रीट परीक्षा आयोजित की जाएगी। तो लाखों अभ्यर्थियों के लिए अच्छी खबर है जो इंतजार कर रहे हैं रीट भर्ती परीक्षा का, उनके लिए है खबर कि राजस्थान में अध्यापक पात्रता परीक्षा जो है अगले साल फरवरी में हो सकती है, यानी 2021 में। शिक्षा मंत्री और प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने रविवार को इस संबंध में अपनी जानकारी दी है और उन्होंने बताया कि नियमों में संशोधन की जो प्रक्रिया है वह चल रही है और इसी माह ये पूरी भी हो जाएगी। और डोटासरा ने यह भी कहा है कि नवंबर तक हम इस नोडल एजेंसी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड को जो है भेज देंगे, इसके बाद वे विज्ञापन निकालेंगे। पेपर बनाने और आवेदन लेने में तीन माह का समय भी लगता है। मेरा मानना है कि फरवरी में कभी भी रीट की परीक्षा हो सकती है। तो बेरोजगारों के लिए खबर है कि रीट की परीक्षा फरवरी में हो सकती है, तो अपनी तैयारी जारी रखें और अभी से जो है जुट जाएँ, क्योंकि फरवरी में संकेत मिल रहे हैं कि परीक्षा हो सकती है। वैसे तो अब परीक्षा का पैटर्न तय होगा, उसके अनुसार जो है विज्ञप्ति आएगी, उसके बाद ये होगा, लेकिन फरवरी में हो सकते हैं, उन्होंने संकेत दे दिया है। तो ऐसे में आप लापरवाही न करें। जो भी युवा शिक्षक तैयारी कर रहे हैं रीट भर्ती की, वो तैयारी में जुट जाए। इकतीस हज़ार शिक्षकों की भर्ती होगी और फरवरी में ये परीक्षा भी आयोजित होगी। तो डोटासरा ने ये बात कही है। इसके साथ ही रीट से खुलेगा तृतीय श्रेणी शिक्षकों की भर्ती का रास्ता। लगभग रीट की परीक्षा के माध्यम से इकतीस या तैंतीस हज़ार शिक्षकों की भर्ती की जाएगी और रीट परीक्षा की जिम्मेदारी राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के पास है। बोर्ड के पास अक्टूबर से लेकर फरवरी तक काम नहीं रहता है, इस कारण इसी अवधि में रीट भी हो सकती है। रीट की परीक्षा के साथ ही शिक्षकों की भर्ती का रास्ता साफ होगा और लगभग इकतीस हज़ार या कह सकते हैं कि तृतीय श्रेणी जो भर्ती है वो होगी रीट के माध्यम से। तो इकतीस हज़ार तृतीय श्रेणी शिक्षकों को मंजूरी मुख्यमंत्री ने पहले ही दे दी है। तो इकतीस हज़ार तृतीय श्रेणी शिक्षकों की भर्ती जो है रीट परीक्षा के माध्यम से की जाएगी। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कुछ दिन पहले ही ये जो भर्ती को मंजूरी दी है। तो अच्छी खबर है बेरोजगारों के लिए, अपनी तैयारी जारी रखें और फरवरी में ये परीक्षा आयोजित हो सकती है। इसी के साथ खबर है दोस्तों चुनाव को लेकर कि पंचायती राज चुनाव को लेकर जो है बात प्रदेश में छः से आठ चरण में हो सकते हैं जिला परिषद और पंचायत समिति के चुनाव। पिछली बार साढ़े छत्तीस हज़ार मतदान केंद्र थे, जो अब बढ़ेंगे पचपन हज़ार बढ़कर। इसके साथ ही मतदान केंद्र पर 850 से 900 वोटर्स की संख्या भी है सीमित की जाएगी। पंचायत समिति और जिला परिषद के चुनाव भी करवाए जाएंगे। अभी फिलहाल जयपुर, जोधपुर, कोटा में नगर निगम चुनाव चल रहे हैं। तो चुनाव इन चुनाव के बाद यानी नगर निगम चुनाव के बाद शेष निकाय जो है जिला परिषद और पंचायत समिति के चुनाव करवाए जाएंगे। राज्य निर्वाचन आयोग इसकी तैयारी में जुट गया है। यह चुनाव छः से आठ चरणों में कराए जाएंगे। पिछली बार सामान्य परिस्थिति में ही आयोग को तीन चरण में चुनाव कराने पड़े थे। इस बार कोरोना की वजह से जो असामान्य परिस्थिति है, ऐसे में जो है जिला परिषद और पंचायत के चुनाव जो छः से आठ चरण में कराने की बात कही गई है। कोरोना का बढ़ता प्रकोप जो है मतदाताओं को बचाने के लिए निर्वाचन ने इस बार मतदान केंद्रों की संख्या में जो है बढ़ोतरी करने का फैसला किया है और जो 1100 मतदाताओं पर एक मतदान केंद्र बनाया जाता था, अब जो है लगभग 900 वोटर्स पर या 850 पर एक मतदान केंद्र बनाया जा रहा है।
और मतदान का समय भी बढ़ाया गया है, जैसे कि शहरी निकाय, जिला परिषद, पंचायत समितियों के चुनाव में निर्वाचन आयोग ने मतदान का एक घंटा अतिरिक्त दिया है। इसके साथ ही जिला परिषद और पंचायत समितियों के सदस्यों के लिए मतदान एक ही दिन होगा। मतदाता एक वोट पंचायत समिति और एक वोट जिला परिषद सदस्यों को देंगे, एक साथ होंगे चुनाव। फरवरी में पूरा हो रहा है इनका कार्यकाल। तो खबर है ये चुनाव से लेकर है कि जो पंचायत समिति और जिला परिषद के जो चुनाव है, लंबे समय से इंतजार चल रहा है उनके लिए कि ये अब छः से आठ चरण में होने वाले हैं चुनाव और इनके लिए तैयारियों करने के लिए जो आगे से ऑर्डर आ चुके हैं निर्वाचन आयोग से जिला कलेक्टर को निर्देशित कर दिया गया है। तो ये तमाम तरह की खबरें थी आप सबके लिए इस वीडियो में। आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करें। Thank you for watching our channel eteacher.